नमस्कार, मैं हूं आपके साथ सोनाली और आप देख रहे हैं महाराष्ट्र फाइल्स। इस खास शो में हम बात करेंगे महाराष्ट्र की बड़ी खबरों पर, लेकिन सबसे पहले नजर हेडलाइंस पर। हनुमान जी के जन्मस्थान को लेकर नासिक के अंजनेरी में हुई Dharm Sansad. गृह मंत्री दिलीप वलसे पाटिल ने बोला हमला, कहा वास्तविक मुद्दों से ध्यान भटकाने की कोशिश। एनसीबी के पूर्व जोनल डायरेक्टर sameer wankhede पर गिरी गाज। क्रूज ड्रग्स केस में आर्यन खान को क्लीन चिट मिलते ही चेन्नई हुआ ट्रांसफर। मनी लॉन्ड्रिंग केस में सुप्रीम कोर्ट ने मुंबई हाईकोर्ट को दिए निर्देश, अनिल देशमुख की जमानत याचिका पर जल्द करे सुनवाई। केंद्रीय मंत्री Narayan Rane के खिलाफ कारण बताओ नोटिस जारी, मुंबई स्थित बंगले को लेकर नगर निकाय ने मांगा जवाब। महाराष्ट्र में कलयुगी मां ने किया कत्ले-आम, छह बच्चों को कुएं में फेंक कर कर दी हत्या, ससुराल वालों के झगड़े से थी परेशान। सुर्खियों के बाद अब खबरों का रुख कर लेते हैं। महाराष्ट्र में इन दिनों हनुमान चालीसा से लेकर हनुमान के जन्म स्थल तक का विवाद गहराया हुआ है। दरअसल एक तरफ हिंदू धर्मगुरु की तरफ से दावा किया जा रहा है कि कर्नाटक के किष्किंधा में हनुमान जी का जन्म स्थल है, तो वहीं दूसरी तरफ दावा किया जा रहा है कि महाराष्ट्र के अंजनेरी में हनुमान जी का जन्म स्थल है। और इसी विवाद को सुलझाने के लिए मंडलाचार्य पीठाधीश्वर स्वामी अनिकेत शास्त्री देशपांडे महाराज की तरफ से नासिक के अंजनेरी में Dharm Sansad का आयोजन किया गया था। हालांकि ये Dharm Sansad बेनतीजा रही। Dharm Sansad पर महाराष्ट्र के गृह मंत्री dilip walse patil ने बयान दिया है। पाटिल ने कहा कि इस पूरे देश में इस तरह का एक वातावरण निर्माण कराने का काम चल रहा है और महाराष्ट्र में भी हो रहा है। जो मुद्दा नहीं है उससे मुद्दा बनाकर पेश किया जा रहा है। साथ ही और लोगों में एक डर और मतभेद पैदा किया जा रहा है। हालांकि ये ठीक नहीं है, इससे ज्यादा महत्व नहीं देना चाहिए। जो भक्ति करने वाले लोग हैं उनके लिए कोई फर्क नहीं पड़ता कि हनुमान जी का जन्म कहाँ हुआ। वो हनुमान जी के भक्त हैं तो हनुमान जी की भक्ति करते हैं। मैंने कहा है कि कुछ लोगों का ये एजेंडा है मंदिर मस्जिद, और इसी के लिए ये सब किया जाता है। इसमें कोई लॉ एंड ऑर्डर का प्रश्न निर्माण होने वाला नहीं है। एनसीपी की तरफ से कोई नाराजगी नहीं है, लेकिन कोई स्थानीय मुद्दे होते हैं और उसको लेकर कोई नाराजगी व्यक्त करता है तो कोई बात नहीं है, लेकिन इन बातों का हल इकट्ठा बैठकर कर सकते हैं। पब्लिकली ऐसे बयान देने चाहिए। आपको बता दें कि हनुमान जी के जन्मस्थल होने का दावा केवल महाराष्ट्र और कर्नाटक में ही नहीं हो रहा। भारत में कुल नौ ऐसे स्थान हैं जहां दावा किया जा रहा है कि हनुमान जी का जन्म वहां हुआ, जिसमें महाराष्ट्र के अंजनेरी, कर्नाटक के किष्किंधा, कर्नाटक के गोकर्ण, आंध्र प्रदेश के तिरुपति पर्वत, झारखंड के गुमला, हरियाणा के कैथल, गुजरात के डांग, राजस्थान के सुजानगढ़ और उत्तराखंड के देहरादून में हनुमान जी के जन्मस्थल होने का दावा किया जाता रहा है।
महाराष्ट्र में आयोजित Dharm Sansad पर जहां सियासत शुरू हो रही है, तो वहीं दूसरी तरफ क्रूज ड्रग्स केस मामले में NCB के पूर्व जोनल डायरेक्टर समीर पर आर्यन खान को लेकर क्लीन चिट मिलने के बाद गाज गिरी है। sameer वानखेड़े का मुंबई से चेन्नई ट्रांसफर हो चुका है। पहले वो ड्रग्स ऑन क्रूज मामले की जांच का हिस्सा थे। वानखेड़े की अगुवाई में चलाए गए अभियान के दौरान ही आर्यन और 20 अन्य लोगों को गिरफ्तार किया गया था। बाद में भ्रष्टाचार के आरोप लगने के बाद वानखेड़े को इस केस से हटा दिया गया था और मामले को NCB के उप महानिदेशक संजय कुमार सिंह की अगुवाई वाले विशेष जांच दल को सौंप दिया गया। NCB की ओर से आर्यन खान और 5 अन्य को शुक्रवार को क्लीन चिट दे दी गई। उनके जाने से केंद्रीय एजेंसी के पूर्व जोनल निदेशक sameer वानखेड़े एक बार फिर चर्चा में आ गए हैं। NCB ने मुंबई की एक अदालत में कहा कि उसने पर्याप्त सबूतों के अभाव में आरोप पत्र में आर्यन का नाम नहीं लिखा है। आपको बता दें, वानखेड़े के नेतृत्व में एक दल ने 2 अक्टूबर 2021 को मुंबई इंटरनेशनल पोर्ट टर्मिनल पर कोडला क्रूज जहाज पर छापा मारा और कथित तौर पर मादक पदार्थ रखने और नशा करने के लिए बॉलीवुड एक्टर शाहरुख खान के बेटे आर्यन खान समेत 20 से ज्यादा लोगों को गिरफ्तार किया था। एक तरफ जहां sameer वानखेड़े पर गाज गिरी है, तो वहीं दूसरी तरफ मनी लॉन्ड्रिंग केस में सुप्रीम कोर्ट ने बॉम्बे हाई कोर्ट को निर्देश दिया है कि वो मनी लॉन्ड्रिंग मामले में महाराष्ट्र के पूर्व गृह मंत्री अनिल देशमुख की जमानत की याचिका पर तेजी से सुनवाई करे। देशमुख मनी लॉन्ड्रिंग के चर्चित मामले में पिछले कई महीनों से जेल में बंद हैं। सुप्रीम कोर्ट ने देशमुख को हाईकोर्ट के सामने लंबित जमानत याचिका को शीघ्र सूचीबद्ध करने के लिए आवेदन दायर करने की छूट भी दी है। देशमुख ने शीर्ष कोर्ट से कहा कि उनकी जमानत अर्जी 25 मार्च से हाईकोर्ट में लंबित है। सुप्रीम कोर्ट ने देशमुख से हाईकोर्ट में एक आवेदन दाखिल करने को कहा। सिब्बल ने कहा कि याचिका 3 बार सुनवाई के लिए लगी, लेकिन याचिका पर सुनवाई नहीं हो पाई। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि हम उम्मीद करते हैं हाईकोर्ट जमानत अर्जी पर जल्द सुनवाई कर निपटारा करेगा। गौरतलब है कि ईडी ने 72 साल के देशमुख को पिछले साल नवंबर में मनी लॉन्ड्रिंग के मामले में गिरफ्तार किया था और मौजूदा समय में वो न्यायिक हिरासत में है। एक तरफ जहां महाराष्ट्र के पूर्व मुख्यमंत्री अनिल देशमुख को राहत मिली है, तो वहीं दूसरी ओर केंद्र मंत्री Narayan Rane मुश्किल में फंस गए हैं। दरअसल केंद्रीय मंत्री को उनके मुंबई के जुहू स्थित बंगले आदेश के लिए फिर से कारण बताओ नोटिस जारी किया गया है। इस नोटिस को तटीय नियम जोन के उल्लंघन के मामले में जारी किया गया है। नोटिस के तहत बंगले के निर्माण में मंजूर फ्लोर स्पेस इंडेक्स से ज्यादा का निर्माण किया गया है। उन्हें इस मामले में 10 जून सुबह 11 बजे मुंबई उपनगर जिलाधिकारी के सामने हाजिर होने के लिए कहा गया है। नोटिस में यह भी कहा गया है कि अगर वो इस मामले में पेश नहीं होंगे तो उचित कार्रवाई की जाएगी। ये नोटिस 24 मई को जारी किया गया है। महाराष्ट्र कोस्टल जोन मैनेजमेंट के सचिव और पर्यावरण डायरेक्टर की शिकायत पर ये कार्रवाई की गई है। इससे पहले बीएमसी भी राणे के बंगले में अवैध निर्माण का दावा करते हुए तोड़ने की कार्रवाई का नोटिस दे चुकी है। नोटिस के मुताबिक केंद्रीय पर्यावरण मंत्रालय की ओर से 11 जुलाई 2007 को एफएसआई की मंजूरी दी गई थी, जिसके मुताबिक बीएमसी ने 2810.80 वर्ग मीटर की एफएसआई की मंजूरी दी। बीएमसी की जांच रिपोर्ट में खुलासा हुआ है कि बंगले में 4272.41 वर्ग मीटर का निर्माण कर लिया गया, यानी नियमों का उल्लंघन करते हुए चौदह सौ इकसठ दशमलव छह एक वर्ग मीटर ज्यादा निर्माण कर दिया गया और इसी को लेकर कारण बताओ नोटिस जारी किया गया है। अब चलते चलते कलयुगी मां की करतूत पर भी नजर डाल लेते हैं। दरअसल महाराष्ट्र के रायगढ़ में एक दिल दहलाने वाली घटना सामने आई है, जहां एक मां ने अपने छह नाबालिग बच्चों को कुएं में फेंककर मार डाला। बताया जा रहा है कि महिला ने घरेलू विवाद के चलते ये खौफनाक कदम उठाया। मामला मुंबई से 100 किलोमीटर दूर महाड़ तालुका के खारावली गांव का है। पुलिस के मुताबिक मृतक बच्चों में पांच लड़कियां शामिल हैं। दरअसल महिला के ससुराल वालों ने उसके साथ मारपीट की थी, जिससे उसे गुस्सा आ गया और उसने अपने ही बच्चों को कुएं में फेंक दिया, जिससे बच्चों की मौत हो गई। मृतक बच्चों की उम्र 18 महीने से 10 साल के बीच थी। वहीं पुलिस ने महिला को गिरफ्तार कर आगे की कार्रवाई शुरू कर दी है। तो ये थी महाराष्ट्र से जुड़ी पांच बड़ी खबरें महाराष्ट्र फाइव शो में। आज के लिए बस इतना ही। कल हम आपसे कुछ और नई खबरों के साथ मुलाकात करेंगे। तब तक के लिए देखते रहिए Capital TV. नमस्कार।